हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस सैनिक समाचार चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे सभी जवानों और पूर्व सैनिकों के लिए एक बड़ी खबर है। और एक बार फिर से जो दोस्तों, जो medical allowance मिलता है हर महीने का, वो जो है जितने भी नॉन cghs एरिया है वहाँ पे जो है ट्रिपल करने की बात की जा रही है। हर महीने जो है तीन हज़ार रुपये का जो है मिलेंगे। तो हम बात करेंगे दोस्तों किस तरीके से जो है ये सभी JCOS जवान जो पूर्व सैनिक हैं उनके लिए एक अच्छी खबर है और क्या इस पे अभी लेटेस्ट अपडेट है, क्योंकि ऑलरेडी पहले भी हमने इसके ऊपर डिस्कस किया हुआ है। तो दोस्तों चलिए बात करते हैं आज के इस इंपॉर्टेंट अपडेट के बारे में। दोस्तों अगर चैनल पर आप पहली बार हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाली हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे, और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। दोस्तों देख सकते हैं ये है आपके पास, ये लेटेस्ट अपडेट है enhancement of fixed medical scheme, और ये भेजा गया है department of pension and pension welfare, क्योंकि ये medical allowance जो मिलता है वो pensioners को मिलता है। और इसमें आप देख सकते हैं कि the staff side represented that पहले हमने जो भेजा था उसमें तीन हज़ार per month to meet the rising medical cost. Ministry of health and family welfare जो है inform that F M A rates are governed by department of pension and pensioners welfare. और अभी तक जो है दोस्तों फिक्स्ड medical allowance जो है वो तीन हज़ार रुपये पर मंथ की जो बात की गई थी, इसके ऊपर जो नॉन cghs एरिया में है इसके ऊपर अभी जो है लास्ट लेटर लिखने के पहले के बाद अभी तक कुछ अपडेट नहीं आया। इसलिए दोस्तों since the issue is pending for quite long life, hence you are requested to fix a meeting at the earliest. दोस्तों एक बार फिर से पूर्व सैनिकों को उनका हक दिलाने के लिए, उनको मेडिकल फैसिलिटी दिलाने के लिए नॉन cghs एरिया जहाँ पे कि वो cghs के हॉस्पिटल्स नहीं है, cghs की सुविधाएँ नहीं है, उस जगह पे ज़रूरी है कि उनको जो है अभी जो करंट medical allowance एक हज़ार का मिल रहा है वो बढ़ा के तीन हज़ार किए जाना चाहिए। दोस्तों एक बार फिर से ये काफ़ी टाइम बाद इसको जो है लेटर लिखा गया है, तो हमें वेट करना पड़ेगा इस पर भी क्या लेटेस्ट अपडेट आता है। बट ऑलरेडी रिकमेंडेशन जा चुकी है कि तीन हज़ार रुपये पर मंथ होना चाहिए। दोस्तों ये था आज का इंपॉर्टेंट अपडेट सभी जवानों पूर्व सैनिकों के लिए। अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.